आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि एक ऑब्जेक्ट इनिशियली कन्वर्जिंग लेंस के फ्रंट में अपराइट डायरेक्शन में 25 सेंटीमीटर पे रखा हुआ है और कन्वर्जिंग लेंस का फोकल लेंथ हमें दे रखा है 20 सेंटीमीटर। एक कनकेव मिरर जिसका कि फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर है, ये हमारा लेंस से 120 सेंटीमीटर पीछे रखा हुआ है। तो जो हमारा फाइनल image होगा उसे इनमें से कौन से ऑप्शंस डिस्क्राइब कर पा रहे हैं? तो देखिए, इसे पहले तो हम ड्रॉ करके देख लेते हैं, ठीक है। लेट से कि यहाँ पे हमारा कन्वर्जिंग लेंस है, ठीक है, और इससे हमारा 25 सेंटीमीटर फ्रंट में अपराइट डायरेक्शन में रखा हुआ है ऑब्जेक्ट। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया और ये डिस्टेंस हमारा हो गया 25 सेंटीमीटर। और लेट से कि यहाँ पे हमारा मिरर रखा हुआ है, ये हमारा कनकेव मिरर है और इन दोनों के बीच जो डिस्टेंस है हमारा ये दे रखा है हमें 120 सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखिए, लेट से कि हमारा I1 जो है वो हमारा लेंस का फर्स्ट image है और मिरर के लिए ऑब्जेक्ट है, और लेट से कि I2 हमारा फर्स्ट image है मिरर का और ये रिफ्रैक्शन के लिए ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं रिफ्रैक्शन के लिए। तो रिफ्रैक्शन के लिए हमारा आ जाएगा one upon V minus one upon U. U देखिए हमारा इनिशियली 25 सेंटीमीटर है, तो ये हो गया हमारा minus twenty five equals to one upon twenty. तो यहाँ से हमारा आ गया one upon V equals to one upon twenty minus one upon twenty five यानी कि वन अपॉन हंड्रेड। तो यानी कि यहाँ से हमारा v आ गया v equals to hundred centimetre, ठीक है। अब देखिए, अब देखते हैं मिरर के लिए, तो हमारा आ जाएगा one upon v plus one upon minus twenty. देखिए v जो है हमारा हंड्रेड सेंटीमीटर है, तो ये डिस्टेंस हमारा 120 सेंटीमीटर है। तो जो हमारा ऑब्जेक्ट होगा I1, देखिए I1 हमारा आ जाएगा 100 सेंटीमीटर पे, ये डिस्टेंस हमारा 100 सेंटीमीटर हो गया, यानी कि मिरर से डिस्टेंस हमारा हो गया 20 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मिरर से 20 सेंटीमीटर आ गया, तो मिरर के लिए अब यहाँ से हमारा ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस माइनस ट्वेंटी आएगा, क्योंकि ये जो I1 है अब मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा माइनस वन अपॉन फिफ्टीन। यहाँ से हमारा आ गया one upon v equals to minus one upon sixty. तो यहाँ से हमारा आया v equals to minus sixty centimetre, ठीक है। तो यानी कि हमारा जो I2 है, यानी कि मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद जो हमारा image आ रहा है वो 60 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, तो ये हमारा आ गया I2 इधर कहीं आ जाएगा जो कि ये आई टू हमारा मिरर से 60 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है तो ये डिस्टेंस हमारा आ गया 60 सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए, अब देखते हैं फाइनल रिफ्रैक्शन मिरर से रिफ्लेक्ट हुआ, अब वापस से लेंस से रिफ्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन के लिए हमारा फाइनली आ गया for final refraction at lens, final refraction at lens. ये देखिए इनिशियली जो था ये हमने देखा था रिफ्रैक्शन के लिए, उसके बाद फिर ये मिरर से रिफ्लेक्ट हुआ, तो यहाँ पे ये हमारा आ गया फॉर मिरर। मिरर से रिफ्लेक्ट होने के बाद वो वापस से लेंस से रिफ्रैक्ट करेगा, ये हमारा फाइनल रिफ्रैक्शन होगा, तो इसके लिए हमारा आ गया one upon V plus one upon sixty. अभी ऑब्जेक्ट हमारा आई टू हो जाएगा इसके लिए। तो ऑब्जेक्ट देखिए ये हमारा लेंस से 60 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है, क्योंकि ये डिस्टेंस जब 60 है तो ये भी हमारा 60 होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा one upon V plus one upon sixty equals to one upon twenty. तो यहाँ से आ गया हमारा one upon V equals to three minus one upon sixty, यानी कि वन अपॉन थर्टी, ठीक है। तो यहाँ से हमारा आ गया v equals to thirty centimetre. तो यानी कि हमारा जो फाइनल मैग्निफिकेशन हो गया, final magnification, final magnification equals to minus four into minus three into minus one upon two, ठीक है। तो ये हो गया हमारा माइनस सिक्स। तो देखिए हमारा जो फाइनल we है ये थर्टी सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, यानी कि हमारा जो फाइनल image होगा इन्वर्टेड, और ये हमारा डिस्टेंस थर्टी सेंटीमीटर है, ठीक है, लेंस से। तो देखिए हमारा फाइनल image कैसा हो गया, जो हमारा फाइनल image है वो रियल है, इन्वर्टेड है। इनिशियली हमारा अपराइट डायरेक्शन में था, अब नीचे के डायरेक्शन में, तो ये हमारा इन्वर्टेड आ गया। और हमारा मैग्निफिकेशन माइनस सिक्स आ रहा है, यानी कि हमारा सिक्स टाइम्स इनलार्ज हो गया, तो इनलार्ज आ गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।